Back to CSCE tutorial. कल पेपर की तैयारी कर रहे हो तो यहाँ पे आपके लिए है शिक्षा निर्देशालय जो दिल्ली सरकार के द्वारा इशू किया गया प्रैक्टिस पेपर। सबसे पहले जिसके अंदर दिया गया है बहुविकल्पी प्रश्न है, इस गद्यांश को पढ़कर आपने जो नीचे क्वेश्चंस दिए हैं उनके आंसर्स करने हैं। अब इसके अंदर जो पहला प्रश्न है, गद्यांश के अनुसार दक्षिण भारत में कौन सा व्यंजन उत्तर भारत में भी उपलब्ध है? अब यहाँ पर उन्होंने क्या बोला था कि इडली, डोसा, बड़ा सांबर, रसम एवल ये कब केवल दक्षिण भारत तक ही सीमित नहीं है, ये उत्तर भारत में भी उपलब्ध है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया? ख भाग, जिसके अंदर उन्होंने बोला था कि इडली, डोसा, बड़ा सांबर और रसम ये दक्षिण भारत में, दक्षिण भारत का व्यंजन है, पर ये उत्तर भारत में भी उपलब्ध है। गद्यांश के अनुसार शहरों में किन, किसका चालन खूब बड़ा है, यानी कि कौन सा चलन जो है वो चला है। अब यहाँ पर देखो आप चलन के बारे में जहाँ पे दिया गया आपको कि फास्ट फूड का चलन जो है वो बड़े शहरों में खूब बढ़ा है। फास्ट फूड बोला गया ना यहाँ पे, जो कि इंस्टेंट आपके पास मार्केट में अवेलेबल होता है, तो इसका ग भाग जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। दूसरे प्रश्न के अंदर आपको बोला है कि दोहे को ध्यानपूर्वक पढ़िए और दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब यहाँ पर एक काव्यांश के अनुसार कौन सा फल नहीं खाता है? तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पियतना पान। तरुवर, यहाँ पे तरुवर के बारे में कि वो फल नहीं खाता है। काव्यांश के रचयिता कौन है? इस काव्यांश के रचयिता कौन है? रहीम। रहीम के दोहे में से लिया गया ये। तीसरे प्रश्न में आपको व्याकरण के प्रश्न पूछे गए हैं कि विद्यार्थी का बहुवचन क्या होगा? विद्यार्थी, विद्यार्थियों। विद्यार्थियों के अंदर हमेशा ध्यान रखना कि इसके अंदर मात्रा जो है वो पहले आ जाती है। जब भी आप विद्यार्थी लिखोगे, जब यहाँ यो लगता है तो वहां पर छोटी की मात्रा हो जाती है, जो बड़ी की मात्रा दी जाती है आपको। इसके बाद में आपको बोला है नीचे दिए गए विकल्पों में भाववाचक संज्ञा पहचानिए कि इनमें से कौन सा जो है वो भाववाचक संज्ञा है। इसमें जवानी जो है वो भाववाचक संज्ञा है। सम्मान का विलोम शब्द बताना है आपको। सम्मान का विलोम शब्द होता है अपमान। मृदुल वसंत में विशेषण के भेद पहचानिए। मृदुल, मृदुल का अर्थ क्या है? ये गुणवाचक विशेषण है, ठीक है। चौथा प्रश्न है, ध्यानपूर्वक पढ़िए और इन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। सबसे पहले प्रश्न में आपसे पूछा गया गद्यांश के अनुसार कौन चौंक पड़ी। यहाँ पर किस, किसके चौंक पड़ने की बात की जा रही है? जो गद्यांश लिया गया वो पानी की बूंद से लिया गया, तो इसीलिए इसके अंदर पानी की बूंद जो है वो चौंक पड़ी। गद्यांश के अनुसार सूर्य का प्रकाश किसमें कुछ ही भीतर तक पहुंच पाता है? किसके अंदर कुछ ही भीतर तक पहुंच पाता है? उन्होंने बोला था ना यहाँ पे लाइन में कि अब तक समुद्र में अंधेरा था, इन लाइंस के अंदर दिया गया था, अब तक समुद्र में अंधेरा था, सूर्य का प्रकाश भी भीतर तक नहीं पहुंच पाता। तो ये जो है यहाँ पर किसके भीतर नहीं पहुंच पाता? समुद्र के भीतर। आप अगर ध्यान से पढ़ोगे ना तो आपको सारे आंसर्स बहुत ही इजीली मिल जाएंगे और एमसीक्यू में आपका पेपर आना है तो इजीली अच्छे मार्क्स लेकर आओगे। कल पेपर देने के बाद में मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि कितने मार्क्स आने की उम्मीद है आपको। गद्यांश के अनुसार लालटेन लिए कौन घूम रहा था? लालटेन लेके कौन घूम रहा था यहाँ पे? गद्यांश के अनुसार यहाँ पे लालटेन का देखो, उन्होंने बोला कि एक ऐसा जीव दिखाई पड़ता है मानो कि वो लालटेन लिए, और ये कौन था? एक सुंदर मछली। एक सुंदर मछली जो है वो ऐसे देखने में लग रही थी कि वो लालटेन लेके घूम रही हो। गद्यांश के अनुसार समुद्र की गहराई में क्या मिला? अब यहाँ पे फिर से वापस पैराग्राफ पे आ जाओ कि गद्यांश में समुद्र की गहराई में क्या मिला? वहाँ भी जंगल है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या बोला था? जंगल, पहाड़ और घाटियाँ, ये समुद्र के अंदर भी मिले, समुद्र की गहराइयों में। पाँचवें प्रश्न के अंदर बोला गया आपको काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए और उसके प्रश्नों के उत्तर दीजिए। काव्यांश के अनुसार भगवान के डाकिये कौन है? सबसे पहली पंक्ति में आपको मिल जाता है कि पक्षी और बादल, तो घ भाग जो है उसका करेक्ट आंसर हो जाता है। दूसरे प्रश्न में आपको पूछा है काव्यांश के अनुसार एक महादेश से दूसरे महादेश कौन जाता है? यहाँ पर आपको बोला था ये भगवान के डाकिये हैं जो एक महादेश से दूसरे महादेश जाते हैं, तो कौन जाता है? भगवान के डाकिये। तीसरा प्रश्न है कवि के अनुसार पक्षी और बादल कहाँ जाते हैं? अब यहाँ पे कहाँ जाते हैं वो? एक महादेश से दूसरे महादेश जा रहे थे, तो ग भाग जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। कवि के अनुसार भगवान के डाकिये द्वारा लाई चिट्ठियों को कौन पढ़ता है? भगवान के द्वारा लाई गई चिट्ठियों को कौन पढ़ता है? यहाँ पे बताया था उन्होंने, पेड़ पौधे पानी ये सब जो है वो उनकी चिट्ठियाँ पढ़ते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? क भाग। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने आपने बदलू को किस बात से चिढ़ थी? बदलू को किस बात से चिढ़ थी? बदलू को कांच की चूड़ियों से चिढ़ थी। दूसरा प्रश्न है अकबरी लोटा पाठ में लोटा किस पर गिरा था? अकबरी लोटा पाठ में हमें पता है कि लोटा जो है वो अंग्रेज पर गिरा था। सातवें प्रश्न के अंदर उन्होंने बोला है कि भगवान के डाकिये जो कविता है इसके रचयिता कौन है? हमें पता है इसके रचयिता कौन है? रामधारी सिंह दिनकर। तो इसका आंसर क्या हो गया? घ भाग। दूसरा प्रश्न है भगवान के डाकिये किसको कहा गया है? पक्षी और बादल को, अभी तो हमने पढ़ा था। आठवें प्रश्न के अंदर आपको बोला है कि राजा प्रजा, इसमें समास बताना। अब इसमें ध्यान क्या रखना, आपको बीच में एक छोटा सा हाइफन आया, जिनके अंदर भी हाइफन आता है वह होता है आपका द्वंद्व समास। जैसे कि दिन रात होता है ना, उसके अंदर भी बीच में हम हाइफन डाल के लिखते हैं, तो यह होता है आपका द्वंद्व समास। अब इसमें उन्होंने बोले कामगार, दूसरे प्रश्न में बोला कामगार में मूल शब्द क्या है? मूल शब्द क्या होता है? जो मेन वर्ड जिससे वो वर्ड मिलकर बन रहा है। तो इसके अंदर मूल शब्द क्या है? काम। तीसरा है मीठा, इसका भाववाचक बनाना है, उसका भाववाचक क्या हो जाएगा मीठे का? मिठास। लाल सेब ले आओ, वाक्य में विशेषण छांट कर बतानी है, इसके अंदर विशेषण क्या है? लाल।
भगवान के डाकी कविता के अनुसार दूसरे महादेश में क्या भाप बनकर गिरता है? हमें पता है क्या गिरता है, पोएम हमने पढ़ी थी, पानी। यह सब कठिन समय नहीं, कविता के अनुसार चिड़िया चोंच में तिनका दबाकर उड़ने की तैयारी में क्यों है? जो सेकंड प्रश्न है उसके अंदर आपको बोला गया है कि ये सबसे कठिन समय नहीं, इस कविता के अनुसार चिड़िया चोंच में तिनका दबाकर क्यों उड़ने की तैयारी में लगी थी? क्योंकि वह चाहती थी अपने बच्चों के लिए जल्दी से जल्दी घोंसला बना ले, इसलिए। तीसरा प्रश्न है, दूध की तुलना में श्री कृष्ण कैसे खाद्य पदार्थ को अधिक पसंद करते हैं? हम सबको पता है कान्हा को क्या पसंद है, माखन। चौथा प्रश्न है, भगवान के डाकिए कविता के अनुसार हम किसकी भाषा नहीं समझ पाते? हम किसकी भाषा नहीं समझ पाते? पहली लाइन में आया था पक्षी और बादल, पक्षी और बादल। अगला है, अब इन प्रश्नों के उत्तर आपने बहुत बार वीडियोस में भी सीखे, आपने चैप्टर भी समझ रखा है, तो उसके अकॉर्डिंगली आप प्रश्न दस, ग्यारह इनके वो आप खुद से बनाकर लिख सकते हो। दसवें प्रश्न के अंदर आपको वन वन मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे गए हैं और जो ग्यारहवां प्रश्न है इसके अंदर आपको कोई भी जो पाँच क्वेश्चन दिए हैं, कोई भी चार क्वेश्चंस करने हैं, दो दो मार्क्स के हैं ये। फिर बारहवें प्रश्न के अंदर आपको कोई भी तीन क्वेश्चंस करने हैं, ये भी दो दो मार्क्स के क्वेश्चंस ही हैं। तेरहवें प्रश्न के अंदर आपको किसी एक विषय पर आपको अनुच्छेद लिखना है जो कि अस्सी से सौ सौ शब्दों तक का होगा और ये पाँच मार्क्स का है। जैसे कि दिल्ली में प्रदूषण, दीपावली, योग का महत्व, आप कोई भी तीनों में से एक का लिख सकते हो। लास्ट क्वेश्चन जो है उसके अंदर आपको बोला है किसी एक विषय के ऊपर अस्सी से सौ शब्दों के अंदर आपने पत्र लिखना है। एक आपको औपचारिक पत्र दिया है जिसके अंदर आपको विद्यालय के प्रधानाचार्य को पत्र लिखना है, जहाँ पे क्या है अपने बड़े भाई के विवाह में सम्मिलित होने के लिए अवकाश हेतु आप अपने प्रधानाचार्य को पत्र लिख रहे हैं। और दूसरे के अंदर आपको काव्य पाठ की प्रतियोगिता में प्रथम आने पर बधाई पत्र देते हुए अपने छोटे भाई को पत्र लिखना है। तो एक औपचारिक एक अनौपचारिक पत्र है, इसकी वेटेज भी फाइव मार्क्स की है। तो बच्चा इसके अकॉर्डिंगली आपका जो है कल का पेपर आएगा और आशा करती हूँ आप सबका पेपर बहुत ही अच्छा होगा और आप सबको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। All the best for your exam. Keep learning, keep watching with CSCE tutorial. Thank you.